दोस्तों, क्या आप भी अपने झड़ते गिरते और कमज़ोर बालों को लंबा, घना और चमकदार बनाना चाहते हैं? तो पानी में ये मिलाकर आप हफ्ते में एक बार बाल धोकर देखिए, आपको फ़र्क नज़र आएगा। ना कि सिर्फ आपके बाल चमकदार होंगे, साथ ही साथ आपके बालों की लेंथ भी अच्छी होगी। ट्रस्ट मी, एक बार ज़रूर ट्राई करना। वीडियो अच्छी लगे दोस्तों तो लाइक कीजिएगा। सबसे पहले आपको लेना है आपके घर पर रखा नेचुरल हर्ब और बहुत ही बेहतरीन आप बोल सकते हैं नेचुरल मेडिसिन हर्ब आपके बालों के लिए, जो कि है करी पत्ता लीव्स। आपको फ्रेश लेनी है और इसमें ना आपको एक ग्लास पानी डालकर, इट मीन्स एक मुट्ठी होना चाहिए कम से कम करी पत्ता लीव्स, और इसमें एक ग्लास पानी डालकर इसको पकाइए और आधा पानी कर लीजिए जलाकर। जब वो आधा हो जाएगा तब आपको उस पानी को छान लेना है, क्योंकि ये ना कि एक नेचुरल हर्ब है बल्कि आपके बालों के लिए मेडिसिन जैसे है। आपके बालों की लेंथ और आपके बालों की हेल्थ के लिए करी पत्ता का पानी बहुत अच्छा है। अगर आप पकाकर करी पत्ता का पानी नहीं चाहते तो आप ओवरनाइट सो करके भी करी पत्ता का पानी इस्तेमाल कर सकते हो इस Home remedy के लिए। साथ ही साथ इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा नींबू। यकीन मानिएगा, नींबू जब मैं कभी बचपन में थी ना तो सिर्फ बालों को चमकाने के लिए खाली नींबू का पानी भी लगाती थी बालों में और बहुत चमकते थे। साथ ही इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा rose water ताकि आपके आपकी स्किन की तरह आपके बालों को भी हाइड्रेट कर दे, और बिल्कुल थोड़ा सा ग्लिसरीन एंड साथ ही आपका फेवरेट कोई भी Shampoo. इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और एक बार ना जो भी हम काम कर रहे हैं तो उसके जो प्रोसेस है उस पर ट्रस्ट करना आपको बहुत ज़रूरी है। इट मीन्स अगर आप इसको एक बार ट्राई कर रहे हो तो यकीन और भरोसे के साथ करोगे ना तो इसके जो रिजल्ट होते हैं वो डबल हो जाते हैं। और एक होता है कि हम सोचते हैं कि ठीक है यार बस ट्राई कर रहे हैं, देखते हैं क्या होता है, उससे रिजल्ट आपको कभी नहीं मिलेंगे। और एक बार में कभी ना ही रिजल्ट निगेटिव आता है ना ही पॉजिटिव। मैं ना जाने कितने सालों से कितनी सारी Home remedies आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। आई थिंक 2000 से भी ऊपर है। एंड ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि यस, सच में बहुत ज़्यादा फ़र्क है, ना कि सिर्फ मेरे बालों में बल्कि मेरे स्किन में भी Home remedies के इस्तेमाल के बाद। देखिए दोस्तों, आप हर बार Hair वॉश तो करते ही हो ना Shampoo से, तो कभी ना कभी एक बार हफ्ते में इस टाइप के Home remedies को ज़रूर ट्राई किया करें। मैं हमेशा बोलती हूँ, जो कि ये इसमें है करी पत्ता, तो आपके बालों को मजबूती मिलती है, आपके बालों में rose water की गुडनेस से आपके बालों का पीएच लेवल मेंटेन होता है, ग्लिसरीन आपके बालों को सुपर ग्लॉसी बनाती है, Shampoo तो क्लिनस करता ही है। सारी ही चीज़ें बहुत अच्छी हैं, तो हफ्ते में एक बार इस तरह से नेचुरल तरीके से ट्राई करना बनता है। अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को भी शेयर करें और ट्राई करने के लिए ज़रूर बोले, और आपको कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछेगा। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो, जल्दी से लाइक कर लीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए।